कहानी का शीरशक है बिल्ली और महात्मा एक बार एक महात्मा जी अपने कुछ शिश्यों के साथ जंगल में आश्रम बना कर रहते थे एक दिन कहीं से एक बिल्ली का बच्चा रास्ता भटक कर आश्रम में आ गया महात्मा जी ने उस भूखे प्यासे बिल्ली के बच्चे को दूद रोटी खिलाया वो बच्चा वही आश्रम में रहकर पलने लगा लेकिन उसके आने के बाद महात्मा जी को एक समस्या उत्पन हो गई कि वे सायंकाल ध्यान में बैठते तो वो बच्चा कभी उनकी गोद में चढ़ जाता कभी कंधे या फिर सिर पर ही बैठ जाता तो महात्मा जी ने अपने क्षिश्च को बुला कर कहा देखो मैं जब सायंकाल ध्यान पर बैठ हूँ उससे पुर्व तुम इस बच्चे को दूर एक पेर से बांधाया करो अब तो ये नियम हो गया महात्मा जी के ध्यान पर बैठने से पुर्व वो बिल्ली का बच्चा पेर से बांधा जाने लगा एक दिन महात्मा जी की मृत्ति हो गई तो उनका एक प्रिया काबिल शिष्य उनकी गद्दी पर बैठा वो भी जब ध्यान पर बैठता तो उसे पूरो बिल्ली का बच्चा पेड़ पर बांधा जाता फिर एक दिन तो अनर्थ हो गया बहुत बड़ी समस्या आखड़ी हुई कि बिल्ली ही खत्म हो गई सारे शिष्यों की बैठक हुई सबने विचार विमर्ष किया कि बड़े महात्मा जी जब तक बिल्ली पेड़ से न बांधी जाए तब तक ध्यान पर नहीं बैठते थे अता पास के गाउं से कहीं से भी एक बिल्ली लाई जाए आखिरकार काफी ढूंटने के बाद एक बिल्ली मिली जिसे पेड़ पर बांधने के बाद महात्मा जी ध्यान पर बैठे विश्वास माने उसके बाद जाने कितने बिल्लियां मर चुकी और ना जाने कितने महात्मा जी भी मर चुके लेकिन आज भी जब तक पेड़ पर बिल्ली ना बाधी जाए तब तक महात्मा जी ध्यान पर नहीं बैठते हैं कभी उनसे पूछो तो कहते हैं ये तो परमपरा है हमारे पुराने सारे गुरु जी करते रहे वे सब गलत तो नहीं हो सकते कुछ भी हो जाए हम अपनी परमपरा को नहीं छोड सकते ये तो हुई उन महात्मा जी और उनके शिश्यों की बात पर कहीं न कहीं हम सब में भी ऐसी अनेको बिल्लियां हमने पाल रखी हैं कभी गौर किया है कि इन बिल्लियों पर सैकड़ों वर्षों से हम सब ऐसे ही और कुछ अनजाने और कुछ चंद स्वार्थी तत्तों दोरा निर्मित परमपराओं के जाल में जकड़े हुए हैं जरूरत इस बात की है कि हम ऐसी परमपराओं और अंधविश्वासों को अब और ना पनपने दें और अगली बार ऐसी किसी चीज पर यकीन करने से पहले सोच लें कि कहीं हम जाने अन जाने कोई अंधविश्वास रुपी बिल्ली को तो नहीं पाल रहे